यूट्यूब चैनल SUNBIK Classes में हम लोग platform book में दिया हुआ रेलवे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर 20 देखेंगे, जिसमें दिया हुआ 100 प्रश्नों को फुल डिटेल सॉल्यूशन करेंगे। तो आप इसे पूरा जरूर देखें। अगर इससे पहले प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो अलग से प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि एक चतुर्भुज के तीन कोनों के माप 90 डिग्री, 96 डिग्री और 88 डिग्री है, इसके चौथे कोण का माप खाली स्थान होगा। तो चतुर्भुज के चारों चारों जो होता है कोनों का योगफल कितना होता है, 360 डिग्री है। तो 360 में घटा देंगे कौन सा, ये जो दिया हुआ 90 प्लस 96 प्लस 88, तो हमारे पास जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 360 डिग्री माइनस 274 डिग्री, आंसर आ जाएगा 86 डिग्री जो है वो चौथे कोनों का माप आ जाएगा। बिंदु माइनस दो और माइनस छः का बाई अक्ष पर प्रतिबिंब क्या होगा। तो अगर मान लिया कि यहाँ पर ये एक एक्स है और ये बाई है, तो कह रहा है कि बिंदु माइनस दो माइनस छः कहाँ होगा, तो यहाँ पर होगा माइनस दो और माइनस छः, ये जो है यहाँ पर कोई बिंदु है। इसका प्रतिबिंब क्या होगा, अगर ये मिरर हो जाएगा तो बाई एक्स ये कहाँ हो जाएगा, यहाँ पर प्रतिबिंब हो जाएगा, ये प्रतिबिंब, तो ये प्रतिबिंब कहाँ, ये पॉजिटिव एक हो जाएगा दो, और ये जो है एक्स एक्सिस जो है इन्हें पॉजिटिव हो जाता है, बाई नीचे जो है वो निगेटिव हो जाएगा, तो दो माइनस छः होगा। आंसर जो हमारे पास आएगा वो सी होगा। तीन के पावर छियासठ गुना छः के पावर इकतालीस गुना सात के पावर तिरपन में इकाई का अंक क्या होगा। तो यहाँ हम देखते हैं कि अगर जिसका आधार दो तीन सात आठ हो, आधार जो दो तीन सात आठ हो, तो उसके पावर में पावर में क्या करेंगे, चार से भागा देंगे और जो शेषफल आएगा उस आधार को उतना ही पावर से क्या करेंगे, गुना कर देंगे। यहाँ मान लिया कि तीन के पावर छियासठ है, तो छियासठ को क्या करेंगे, चार से भागा देंगे। हमारे पास कितना में शेषफल बच रहा है, दो बच रहा है, तो जो शेषफल है वो तीन के पावर दो हो जाएगा, यानी नौ, इकाई के स्थान पे हमारे पास नौ आ गया है। और छः, एक और पाँच और छः के पावर कुछ भी हो तो इकाई अंक जो भी होगा एक पाँच छः वही संख्या हो जाएगा। तो यहाँ पर छः के पावर कितना है, इकतालीस है, तो इसका इकाई अंक कितना हो जाएगा, छः ही रह जाएगा। अब सात एक आया है, सात के पावर तिरपन, तो सात इस कंडीशन से सेटिस्फाइड हो रहा है, तो यहाँ भी क्या करेंगे कि तिरपन को चार से भागा देंगे, शेषफल जो हमारे पास बचेगा वो कितना बचेगा, एक बचेगा। तो ये हो जाएगा सात के पावर एक, इकाई अंक सात है। हमारे पास एक वो इकाई अंक जो आया वो नौ आया, और उसको दूसरे में इकाई अंक छः आया, और तीसरा इकाई अंक सात आया। अभी तीनों के जब गुना कर देंगे तो तीन सौ अठहत्तर आ जाएगा, इसका इकाई अंक जो होगा वो आठ आएगा, आंसर जो हो जाएगा डी। अगर इकाई अंक पे कौन सा संख्या आ रहा है उसका वीडियो देखना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छा वीडियो सनबिक मैथ पे पड़ा हुआ है, आप जाकर देख सकते हैं, अपलोड किया गया है, काफ़ी अच्छा वीडियो है सनबिक मैथ पे। अब दो सेकंड में सभी ट्रिक से निकालना सीख जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, एक बार ज़रूर विजिट करें सनबिक मैथ पे और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।
दिया गया पाई चार्ट दिसंबर 2017 तक भारत के विभिन्न बैंकों द्वारा संसाधित गैर निष्पादन संपत्ति के बारे में जानकारी दिखाता है। यदि सभी बैंकों के अंतर्गत कुल एनपीए की कीमत 300 लाख करोड़ है तो दिसंबर 2017 तक बैंक सी के अंतर्गत एनपीए की कीमत कितनी होगा लाख करोड़ में? तो सी जो है वो कितना है, वो 15% दिया हुआ है, तो 300 में 15% निकाल देंगे, कितना हो जाएगा 45, ये 45 लाख करोड़ हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा वो होगा बी। अगला है किसी सामान्य द्वादश फलक में 12 समरूप खाली स्थान फलक होते हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, वो हो जाएगा पंचभुजीय फलक होते हैं। कितना होते हैं? पंचभुजीय। दांतों के इलाज में किस रसायन का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? और इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी कैल्शियम फॉस्फेट के। दांतों के इलाज में कैल्शियम फॉस्फेट रसायन का उपयोग किया जाता है। कैल्शियम फॉस्फेट का सूत्र होता है C A three P O four के होल ट्वाइस होता है। मनुष्य के शरीर की हड्डियां ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट की ही बनी होती है। सी ए सी ओ थ्री जो है कैल्शियम कार्बोनेट को संगमरमर कहते हैं। और कैल्शियम ऑक्सलेट पथरी के रूप में किडनी या गॉल ब्लैडर में पाया जाता है। दूध प्रोटीन केसिन किसके द्वारा पाचित होते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेनिन के द्वारा। दुग्ध प्रोटीन केसिन जो है वो पाचित होता है किसके द्वारा? रेनिन के द्वारा होता है। अगला प्रश्न है कि रुधिर प्लेटलेट्स किसका स्रोत है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए थ्रोम्बोप्लास्टिन का। रुधिर में प्लेटलेट्स का स्रोत जो है वो थ्रोम्बोप्लास्टिन है। यह रक्त को थक्का जमाने में सहायक होता है। हीमोग्लोबिन रक्त में O2 के प्रवाह में सहायता करता है। यह रक्त को लाल रंग भी प्रदान करता है। प्लाज्मा रक्त को जलीय माध्यम प्रदान करता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा जोड़ा सही है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आलू बैगन सोलेनेसी। आलू बैगन और सोलेनेसी का जो है वो जोड़ा सही है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कैरेटीन उपरोक्त कथनों में कौन सा कथन है? तो ये क्या है कैरेटीन? तो इसका जो आंसर हो जाएगा एक प्रोटीन है, बिल्कुल सही। वह बालों में पाया जाता है, ये भी सही। नाखूनों में पाया जाता है, ये भी सही। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी केराटिन प्रोटीन है, यह बालों तथा नाखूनों में पाया जाता है। ब्रायोफाइट्स क्या कहलाते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मॉस कहलाते हैं। ब्रायोफाइट्स जो है वो मॉस कहलाते हैं। सबसे बड़ा ब्रायोफाइटा जो है जुओप्सिस है। स्फैग्नम ब्रायोफाइटा से पौधे के जीवाश्मीकरण से पीट कोयला जैसा ईंधन बनता है। अगला है पसलियाँ किसके अंतर्गत आते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अक्षीय कंकाल। पसलियाँ अक्षीय कंकाल के भाग है। मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी है? 206 है। ट्रांसफार्मर में अपरिवर्तित रहने वाली राशि कौन सा है? ट्रांसफार्मर में अपरिवर्तित रहने वाली राशि कौन सा है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी आवृत्ति यानी फ्रिक्वेंसी। घरों में प्रवाहित होने वाले विद्युत धारा की आवृत्ति कितनी होती है? तो वो 50 हर्ट्स होती है। दृश्य धारा की आवृत्ति होता है जीरो हर्ट्स, यानी डीसी का आवृत्ति होता है जीरो हर्ट्स। उस विकल्प का चयन करें जो चौथे पद में उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार पहला पद दूसरे पद से संबंधित है और पांचवा छठे पद से संबंधित है। अगर 407 और सैंतीस के देखते हैं तो 407 भागा सैंतीस जो करेंगे तो 11 बार में कट जाएगा। दो सौ तिरपन भागा तेईस करेंगे तो ग्यारह बार में कट जाएगा। तब छः सौ उनचास अगर रखते हैं और उसको उनसठ से भागा देंगे तो कितने, ये भी ग्यारह बार में। तो आंसर जो हमारे पास होगा वो होगा डी छः सौ उनचास। विकल्पों में दिए गए गणितीय चिन्हों को कौन सा संयोजन निम्न समीकरण में स्टार चिन्हों के स्थान पर क्रमिक रूप में आकर समीकरण को संतुलित करेगा? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। अगर इसे लिखेंगे प्रश्न अनुसार तो इक्यावन भागा सात बराबर दो गुना चार प्लस दस माइनस पाँच, तो आंसर हमारे पास कौन हो जाएगा? बी हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सी पद दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा? यहाँ से देखिए बी से सी गया है प्लस एक है, सी से डी गया प्लस एक है, डी से ई जाएगा प्लस एक, आई से एफ गया प्लस एक, तो एक हमारे पास कौन सा आ गया? वो ई मिल गया। एस से टी गया प्लस एक, टी से यू गया प्लस एक और यू से प्लस एक जाएगा तो वो क्या होगा? भी होगा। डब्लू से क्या होगा? प्लस एक, यानी सब जो है शुरुआत के तीन वो प्लस एक एक के सीरीज चलेगा और लास्ट वाला जो है वो जी से ई गया है वो माइनस दो, ई से सी गया माइनस दो और ई से अथी सी से माइनस दो जाएगा तो ए होगा और लास्ट में ए से माइनस दो जाता है तो बाई होता है। तो आंसर जो हमारे पास निकल के आ जाएगा वो कौन हो जाएगा? तो बी हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सी संख्या दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आएगा? तो आइए देखते हैं प्रश्न चिन्ह पे कौन सा आता है। चार सौ से चार सौ दस गया प्लस दस हो गया, ये कितना हो गया? प्लस पंद्रह हो गया, इससे प्लस पच्चीस हो गया, तो ये कितना हो जाएगा? तो पंद्रह दस ये हो जाएगा, पंद्रह का इंक्रीमेंट होगा तो चालीस हो गया, अब कितना होगा? साठ होगा, यानी चार सौ नब्बे प्लस साठ कितना हो जाएगा? पाँच सौ पचास, आंसर हो जाएगा सी। किसी निश्चित कोट भाषा में इसको इस तरह लिखा जाता है, इसको इस तरह लिखा है, उसी कोट भाषा में वायरिंग को किस प्रकार लिखा जाएगा? तो हमें देखना है कि ये किस सीरीज में लिखा गया है। I N V A D को लिखा गया है L R by E G I. यहाँ आई से एल गया है, आई से एल गया है तो यहाँ पर देखिए प्लस तीन है, एन से आर गया है प्लस चार है, ये प्लस तीन है, ये प्लस चार है, प्लस तीन है और ये प्लस चार है, यानी प्लस तीन प्लस चार का जो हमें सीरीज चल रहा है। तो डब्लू के प्लस तीन करेंगे तो जेड होगा, आई से प्लस चार करेंगे तो एम होगा, आर से प्लस तीन करेंगे तो यू होगा। इस तरह देखेंगे तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी।
पाइका नृत्य इनमें से किस भारतीय राज्य से संबंधित है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, उड़ीसा से संबंधित है। उड़ीसा का लोक नृत्य है पाइका, मुंडरी, अय्या आदि। भारत में एशियाई चीता को किस वर्ष विलुप्त घोषित किया गया था? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, उन्नीस सौ बावन में विलुप्त घोषित किया गया था। यदि X square plus Y square plus Z square बराबर X Y plus Y Z plus Z X और एक्स बराबर वन है तो इतना का मान क्या होगा हमें निकालना है। तो यहाँ पर क्या करना है कि एक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर ए मान लेना है। क्या है? मान लेना है। तो हो जाएगा दस ए फोर प्लस पाँच ए फोर प्लस सात ए फोर बटा तेरह A square A square plus छः A square A square plus three A square A square. जोड़ के लिखेगा बाईस ए के पावर फोर बटा तेरह प्लस छः प्लस तीन के ए के पावर फोर हो जाएगा कितना? बाईस ए के पावर फोर बटा बाईस ए के पावर फोर बराबर वन। तो आंसर हमारे पास कौन सा हो जाएगा? तो वो आ जाएगा, वो वन आ जाएगा। यदि टेन ए बराबर पाँच बटा बारह तो कॉस ए का मान क्या होगा? तो टेन पाँच बटा बारह टेन बराबर हम लोग क्या जानते हैं? तो लंब बटा आधार जानते हैं। तो कर्ण यहाँ से निकल जाएगा, वो कितना हो जाएगा? एक सौ चौवालीस बटा पच्चीस प्लस पच्चीस बराबर अंडर रूट एक सौ उनहत्तर बराबर तेरह। कर्ण तो हमारे पास ये हो गया। अब कॉस ए बराबर जो होता है वो आधार बटा कर्ण यानी बारह बटा तेरह। आंसर आ जाएगा ऑप्शन कौन सा? तो सी हो जाएगा। नीचे दी गई तालिका में पांच विभिन्न दिनों में दो व्यक्तियों की कमाई को दर्शाया गया है। पी की कुल कमाई का क्यू की कुल कमाई का अनुपात क्या है? तो पी की कुल कमाई कितना हो गया? एक सौ पाँच प्लस छियानवे प्लस पैंसठ प्लस एक सौ पंद्रह प्लस एक सौ तीस बराबर पाँच सौ ग्यारह। और क्यू का कुल कमाई कितना हो गया? एक सौ पचास प्लस एक सौ दस प्लस एक सौ बाईस प्लस एक सौ छः प्लस अड़सठ, ये हो गया पाँच सौ छप्पन। तो अभीष्ट अनुपात बराबर पाँच सौ ग्यारह बटा पाँच सौ छप्पन। सही जवाब होगा ऑप्शन बी हो जाएगा। ए और बी मिलकर एक कार्य को आठ दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए अकेले इसे सोलह दिनों में, अब बी पचास प्रतिशत क्षमता से कार्य करता है। तो ए और बी मिलकर कार्य कितने दिनों में पूरा करेगा? कह रहा है ए प्लस बी जो है वो आठ दिनों में और ए कितना दिनों में? सोलह दिनों में। इसका जो एलसीएम होगा वो सोलह होगा, इसका दो क्षमता, इसका ए। तो अभीष्ट समय जो होगा ए और मिलकर कार्य कितने में, तो कुल काम सोलह बटा क्या हो जाएगा, एक तो होगा जो ए कर रहा है, अब बी का कितना होगा, एक ही होगा क्षमता, क्योंकि ए का ये एक है, लेकिन वो कर रहा है हाफ क्षमता से कर रहा है फिफ्टी परसेंट, तो एक बटा दो से हो जाएगा, यानी सोलह बटा तीन बटा दो यानी बत्तीस बटा तीन दिन आंसर हो जाएगा, ऑप्शन जो हो जाएगा डी हो जाएगा। रवि ने दो बाइक बयालीस हज़ार एक सौ अट्ठासी रुपया प्रत्येक में बेची। एक बाइक पर उसे बीस परसेंट का लाभ हुआ जबकि दूसरे पर उसे बीस परसेंट की हानि हुई। उसे कुल मिलाकर कितना प्रतिशत लाभ या हानि हुआ है। अब एक होता है फार्मूला कि जब विक्रय मूल्य समान हो और पहले ए परसेंट लाभ तथा दूसरे पर ए परसेंट की हानि हो तो हमेशा हानि ही होता है। तो हानि प्रतिशत बराबर निकल जाएगा कितना, ए स्क्वायर बटा सौ परसेंट आप डायरेक्टली निकाल सकते हैं। तो बीस के स्क्वायर बटा सौ बराबर कितना हो जाएगा, चार परसेंट। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चार परसेंट हानि। एच सी एल घोल का पीएच मान चार है, इस घोल की मोलरता क्या होगा। पीएच मान जो है वो क्या दिया हुआ है, चार दिया हुआ है। तो पीएच बराबर हमारे पास होता है माइनस लॉग जो होता है लॉग एच प्लस कंसंट्रेशन जो है वो वन बाई होता है। तो हमारे पास पीएच बराबर हो जाएगा minus log H plus concentration, ये चार दिया हुआ है, minus log H plus concentration, तो हो जाएगा एच प्लस कंसंट्रेशन बराबर दस के पावर माइनस चार बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो एक और जीरो वन। आंसर हमारे पास हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला है किस रंग के प्रकाश की तरंग दैर्ध्य चौवन सौ पचास एंगस्ट्रम होती है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हरा रंग के। दृश्य प्रकाश का जो तरंग दैर्ध्य होता है वो उनचालीस सौ से सात हज़ार के बीच में होता है। यदि हम किसी दिए गए बल के क्षेत्र को बढ़ाते हैं तो इससे दाब प्रति इकाई क्षेत्र में क्या परिवर्तन होंगे, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कम हो जाता है, क्योंकि दाब बराबर जो होता है वो बल बटा क्या होता है, क्षेत्रफल होता है, यानी दाब क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। नेक्स्ट प्रश्न है पी के ऑक्सीकरण अवस्थाएं इस सब में बताइए क्या होगा। तो आइए सबसे पहले हमें देखते हैं इसमें क्या ऑक्सीकरण संख्या हो सकता है। चार गुना एक प्लस दो एक्स प्लस पाँच गुना माइनस दो इक्वल टू जीरो, तो ये हो जाएगा चार प्लस दो एक्स माइनस दस बराबर जीरो, एक्स बराबर हो जाएगा प्लस तीन। तो हमारे पास प्लस तीन वाला तो आ गया। दूसरा निकालते हैं इसमें, तो चार गुना एक प्लस दो एक्स प्लस क्या हो जाएगा छः गुना माइनस दो इक्वल टू जीरो। जब इसे सोल्व और करेंगे तो चार प्लस दो एक्स माइनस बारह इक्वल टू जीरो, एक्स बराबर हो जाएगा प्लस चार। इससे हमारे पास आंसर आ जाएगा कौन सा, तो ऑप्शन ए जो है वो सही है। फिर भी इसका भी निकाल लेते हैं। इसका जो होगा वो चार गुना एक प्लस दो एक्स प्लस सात माइनस दो के गुना में है इक्वल टू जीरो, तो चार प्लस दो एक्स माइनस चौदह इक्वल टू जीरो, एक्स बराबर जो है प्लस पाँच। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। किसी वस्तु का मनुष्य की आँख के रेटिना पर प्रतिबिंब कैसा बनता है, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वास्तविक बनता है, और उल्टा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दा पर प्राप्त किया जा सकता है, आभासी प्रतिबिंब को पर्दा पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। रेटिना पर वस्तु वास्तविक छोटा एवं उल्टा प्रतिबिंब बनता है, परंतु मस्तिष्क जो है इसे सीधा देखता है। अभिक्रिया F E three plus plus E बराबर एफ ई टू प्लस के लिए निम्नलिखित में से क्या जो है वो सही नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा D, F E three plus और एफ ई टू प्लस दोनों अम्लीय मूलक कहे जाते हैं, ये जो है सही नहीं है। एफ ई थ्री प्लस अपचयित होता है, एफ ई की ऑक्सीकृत अवस्था परिवर्तित होता है और एफ ई थ्री प्लस को ऑक्सीकारक कहा जाता है। ये तीनों जो है वो सही है। अगला है सल्फा हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार कौन सा है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अष्टफलकीय है। क्या है? अष्टफलकीय होता है। सल्फा हेक्साफ्लोराइड को सल्फर हेक्साफ्लोराइड भी कहा जाता है, जिसका जो अणुसूत्र होता है वो एस एफ सिक्स होता है। ईका एल्युमिनियम को आधुनिक आवर्त सारणी में खाली स्थान धातु के रूप में नामित किया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गैलियम के रूप में किया गया है। मेंडलीफ के समय कुल कितना था? तिरसठ तत्व जो है वो ज्ञात था। अगला है, दिए गए विकल्पों में उस आकृति का चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान ले सकता है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। छह मित्र है अमन, विप्लव, चिरंतन, दिव्या, एलिजाबेथ और फिरोज। एक वृत्ताकार मेज के पारित मेज की केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। अमन जो है वो विप्लव के बाईं ओर तीसरे स्थान पे बैठा हुआ है। अगर अमन यहाँ पर बैठा हुआ है तो विप्लव जो है वो कहाँ बैठा रहेगा? वो हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद क्या रहा है, यहाँ पर जो है वो दो स्थान खाली है तो यहाँ भी दो स्थान खाली हो जाएगा। चिरंतन अमन के ठीक बगल में है। चिरंतन जो है, चिरंतन वो अमन के ठीक बगल में, में बैठा हुआ है। एलिजाबेथ दिव्या के दाएं ओर दूसरे स्थान पे बैठा हुआ है एलिजाबेथ, तो यहाँ पर जो हो जाएगा वो क्या होगा, एलिजाबेथ हो जाएगा। दिव्या के दाईं ओर दूसरे स्थान पे बैठा हुआ है, तो यहाँ हो जाएगा कौन सा, तो हो जाएगा दिव्या। चिरंतन दिव्या के ठीक बगल में नहीं है, चिरंतन जो है वो दिव्या के ठीक बगल में नहीं है, यानी यहाँ पर तो है। विप्लव के बाईं ओर ठीक बगल में कौन बैठा है, तो यहाँ बच जाएगा वो कौन है, फिरोज है। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो दिव्या, विप्लव के बाईं ओर बैठा हुआ है वो है दिव्या, आंसर बी हो जाएगा। उस वह विकल्प चित्र चुनिए जो प्रस्तुत चित्र में अंतर्निहित है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। चार अक्षर समूह दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह समान है और एक असमान है। असमान अक्षर समूह का चयन करें। तो यहाँ से देखिए पी से टी गया है प्लस चार और टी से बाई गया है प्लस पाँच, यानी प्लस चार और ये प्लस पाँच। एन से आर गया है प्लस चार और आर से डब्ल्यू गया है प्लस पाँच। एल से पी गया है प्लस चार और पी से यू गया है ये प्लस पाँच है।
तो इसी तरह अगर हम देखेंगे ए से डी है तो प्लस तीन है और डी से एल जो है प्लस आठ है, यानी ये जो हमारे पास है वो असंगत है, असमान है। कथन और निष्कर्ष का कोई भी बैंक है जो कार्यालय नहीं है, अगर ये बैंक है तो हम कह सकते हैं कि ये कार्यालय है, कार्यालय नहीं है कोई भी बैंक। उसके बाद कह रहा है सभी कार्यालय जो है वो क्या है, तो ये स्टॉल है, सभी कार्यालय जो है वो स्टॉल है। तो आइए देखते हैं निष्कर्ष, कोई भी बैंक स्टॉल नहीं है, गलत। कोई भी स्टॉल बैंक नहीं, ये भी गलत। कुछ स्टॉल कार्यालय है, बिल्कुल सही। सभी स्टॉल कार्यालय है, ये गलत। आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, तो वो हो जाएगा सी, केवल निष्कर्ष थर्ड है जो अनुसरण करता है। फरवरी 2024 तक कितने भारतीय स्थलों में यूनेस्को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बयालीस को। कितने को? बयालीस को। सितंबर 2023 में विश्व धरोहर सूची में पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन को इकतालीसवां और कर्नाटक के होयसल समूह का बयालीसवां धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया है। और सबसे ज़्यादा विश्व धरोहर स्थल कहाँ है? इटली में है और वो भी उनसठ है। एक हज़ार एक दिवसीय मैच खेलने वाला विश्व का पहला देश कौन बना? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत बना। भारत ने अपना पहला एक दिवसीय मैच अजीत वाडेकर की कप्तानी में तेरह जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को इंग्लैंड के खिलाफ खेला था। यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात सात है, ए एवं बी का तीसरा समानुपाती तीन सौ तैंतालीस है, तो बी माइनस ए का मान क्या हो जाएगा? ए बराबर क्या है, टू एक्स है, और बी बराबर जो है वो सात एक्स है। अब टू एक्स प्लस सात एक्स के तीसरा समानुपाती कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा सात एक्स इंटू सात एक्स बटा टू एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, दो सौ तीन सौ तैंतालीस दिया हुआ है। यहाँ से एक्स का मान निकल गया चौदह, तो बी माइनस ए बराबर हो जाएगा सात एक्स माइनस दो एक्स बराबर पाँच एक्स, पाँच गुना चौदह बराबर क्या हो गया सत्तर। आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित चित्र में क्यू एस जो है वो पैरेलल है, हमारे पास क्यू एस जो पैरेलल है ई एफ का, पैरेलल है ई एफ का। उसके बाद आर एस पैरेलल है पी क्यू का। यदि M P Q S, M P Q S बराबर साठ डिग्री है तो एम आर एफ का मान क्या होगा? तो इसका जो मान दिया हुआ है वो कितना है, ये साठ दिया हुआ है, तो इसका निकल जाएगा कितना, एक सौ अस्सी माइनस साठ कर देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस डिग्री। यही हमारा मान पूछ रहा है, आंसर होगा ऑप्शन डी। एक आयत की भुजाओं का अनुपात आठ अनुपात दस है और इसका परिमाप जो है वो नब्बे सेंटीमीटर है, तो इस आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर जो भुजा दिया हुआ है कितना दिया हुआ है, आठ एक्स और कितना दिया हुआ है, दस एक्स है। परिमाप बराबर होता है, परिमाप बराबर होता है दो गुना आठ एक्स प्लस दस एक्स बराबर कितना हो जाएगा नब्बे, तो एक्स बराबर होगा नब्बे बटा छत्तीस बराबर पाँच बटा दो हो जाएगा। आयत का क्षेत्रफल बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, आठ गुना पाँच बटा दो कर दीजिए, और गुना कर देना है दस जो है एक्स माने है इसमें पाँच बटा दो से हो जाएगा पाँच सौ सेंटीमीटर। ये गुना में है क्षेत्रफल, ये लंबाई हो गया तो ये चौड़ाई, तो पाँच सौ हो जाएगा। का आंसर होगा ऑप्शन सी हो जाएगा। यदि एक समबहुभुज में भुजाओं की संख्या बारह है तो उसके प्रत्येक बाह्य कोण का माप क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीस डिग्री होगा, क्योंकि तीन सौ साठ डिग्री बटा बारह कर दीजिए तीस डिग्री हो जाएगा। एक वृत्ताकार रास्ते की आंतरिक परिधि चौदह सौ आठ मीटर है और रास्ते की चौड़ाई सात मीटर है। छः प्रति मीटर स्क्वायर की दर से उस रास्ते का समतल करने की लागत कितनी होगी? तो प्रश्न में कह रहा है कि टू पाई आर बराबर है चौदह सौ आठ, तो यहाँ से आर निकल गया दो सौ चौबीस मीटर निकल जाएगा, क्योंकि पाई का मान बाईस बटा सात अगर रख दीजिएगा तो निकल जाएगा। बाहरी त्रिज्या आर बराबर कितना हो जाएगा दो सौ चौबीस प्लस सात यानी दो सौ इकतीस मीटर। तो रास्ते का क्षेत्रफल बराबर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा पाई आर स्क्वायर माइनस ये पाई आर स्क्वायर, यानी आर कैपिटल में आएगा स्मॉल में, पाई का मान बाईस बटा सात ही क्योंकि कॉमन ले लिया गया है, तेईस के स्क्वायर माइनस दो सौ सॉरी कितना तेईस करें दो सौ इकतीस के स्क्वायर माइनस दो सौ चौबीस के स्क्वायर ये हो जाएगा। जब इसे और आगे सोल्व कीजिएगा तो हमारे पास आ जाएगा कितना बाईस बटा सात, ये दोनों के मस्ती में है माइनस में A square minus B square का फार्मूला लगा दीजिए, दो सौ इकतीस प्लस दो सौ चौबीस इंटू दो सौ इकतीस माइनस दो सौ चौबीस, तो ये हो जाएगा बाईस बटा सात गुना चार सौ छप्पन गुना सात, आंसर हो जाएगा बाईस गुना चार सौ पचपन यानी one zero zero one zero वर्ग मीटर हो जाएगा। तो कुल खर्च कितना हो गया तो one zero zero one zero और गुना छः कर दीजिएगा, क्योंकि छः रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से है, तो ये हो जाएगा छः जीरो जीरो छः जीरो, आंसर होगा ऑप्शन सी। एस्प्रिन की खोज किसने की और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डेसर ने। एस्प्रिन की खोज डेसर ने की। एस्प्रिन एक दवा है जिसका उपयोग दर्द, सूजन या बुखार के इलाज के लिए किया जाता है। चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेशित कण पर लगने वाले चुंबकीय बल का सूत्र क्या है? इसका आंसर हो जाएगा बी एफ बराबर Q V B sine theta होता है। समान वोल्टता के 200 वाट व 100 वाट वाले बल्बों की प्रतिरोध क्रमशः आर वन एवं are to है, तब तो समान वोल्टता है 200 वोल्ट और 100 वोल्ट का है, यानी पी वन पी वन बराबर 200 वाट और पी टू बराबर जो है वो क्या है 100 वाट। पी बराबर होता है वी स्क्वायर बाई are, यानी P proportional to one by R होता है, तो P one by P two बराबर R two by R one, ये दो सौ बटा सौ बराबर R two by R one, Are to बराबर हो जाएगा टू are one. Answer जो हमारे पास आ जाएगा कौन हो जाएगा, बी, सॉरी कौन हो जाएगा, वो हो जाएगा बी हो जाएगा, are to बराबर टू are one. अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है वो सत्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पदार्थ का प्रतिरोध इसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। ये सही हो जाएगा क्योंकि आर बराबर होता है रो एल बाई ए होता है, जहाँ रो जो है वो विशिष्ट प्रतिरोध होता है। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा सी। 12 वोल्ट की एक बैटरी आर प्रतिरोध वाले प्रतिरोध के टर्मिनलों के बीच संयोजित है। यदि परिपथ से 2.4 मिली एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो आर का मान खाली स्थान होगा। बी बराबर कह रहा है 12 वोल्ट, आई बराबर है 2.4 मिली एम्पियर, तो आर बराबर हो जाएगा बी बटा आई, यानी बी जो है 12 और आई 2.4 गुना दस के पावर माइनस थ्री एम्पियर बराबर पाँच गुना दस के पावर थ्री ओम आंसर होगा, तो हमारे पास बी हो जाएगा। मान लीजिए कि किसी लड़ किसी लड़की के सामने एक जादुई दर्पण रखा गया है। परिणाम स्वरूप लड़का देखता है कि उसके सिर का प्रतिबिंब समान आकार का है, उसके शरीर का मध्य भाग छोटे है, उसके पैरों का आकार बड़ा है, इसलिए सिर से नीचे तक जादुई दर्पण निम्न से कौन से प्रतिबिंब प्रदर्शित प्रदर्शित करता है। तो कह रहा है कि इसके सिर प्रतिबिंब समान आकार के है, यानी वो तो क्या होगा, समतल होगा। उसके बाद कह रहा है कि उसके शरीर के मध्य भाग छोटे हैं, यानी उत्तल होगा, उसके पैरों का आकार बड़ा है तो वो हो जाएगा अवतल। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। खाली स्थान एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें दो निकटतम फिटिंग भागों को एक फिलर सामग्री का उपयोग करके जोड़ा जाता है, जिसे उसके गलनांक से ऊपर गर्म किया जाता है और केशिका क्रिया द्वारा अंतराल में वितरित किया जाता है। इसको जो हमें कहते हैं, क्या कहते हैं, टाकना कहते हैं। क्या कहते हैं, टाकना कहते हैं। एक लेंस के दो फोकसों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? और इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, मुख्य अक्ष कहलाती है, मुख्य अक्ष। दिए गए पैटर्न को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और संख्या चुनें जो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आ सकती है। तो आइए देखिए, छः गुना आठ करते हैं और प्लस छः गुना आठ करते हैं, यानी छः गुना आठ प्लस छः प्लस आठ सॉरी करते हैं, आठ छः का अड़तालीस और प्लस ये चौदह कितना हो जाएगा, बासठ के बराबर ये आ जा रहा है, यानी ग्यारह गुना तीन प्लस होगा ग्यारह प्लस तीन कितना हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। उसी तरह चौदह गुना पाँच करेंगे और प्लस चौदह प्लस पाँच करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एट्टी नाइन, यानी आंसर जो है वो डी हो जाएगा। ग्रामीण अनियोजित स्नातकों की संख्या कितनी है? तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आठ। कौन हो जाएगा, आठ, ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित चित्र में कितने त्रिभुज है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, पंद्रह त्रिभुज है। चार शब्द दिए गए हैं जिनमें से तीन किसी न किसी तरह से समान है, एक असमान है। असमान शब्द का चयन करें। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जो है वो मशीन जो है वो असमान है। कंप्यूटर, टेलीविज़न और गीजर ये सभी इलेक्ट्रॉनिक मशीन के अंतर्गत आते हैं, तो सभी मशीनें अन्य सभी से असमान है, मशीन जो है असमान है।
रीना और मीना साथ साथ चल रही, उन्होंने एक पार्क में दक्षिण की ओर चलना शुरू किया है। साथ साथ पचास मीटर चलने के बाद वे बाईं ओर मुड़ी और तीस मीटर चली। इसके बाद वह दाईं ओर मुड़ी पचास मीटर चली। रीना का मुख अब किस दिशा की ओर है? तो पहले दक्षिण की तरफ कितना चला? पचास मीटर। फिर वह क्या हुआ कि मुड़ी बाईं ओर और तीस मीटर चली। फिर वो मुड़ी दाईं ओर मुड़ी और पचास मीटर चली। रीना का मुख अब किस दिशा में है? तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो हो जाएगा सी, दक्षिण दिशा में ही है। निम्नलिखित में कौन सी नाभिकीय शक्ति संयंत्र उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नरोरा। नरोरा जो है वो उत्तर प्रदेश में स्थित है। भीमबेटका की गुफाओं की खेच खोज कब हुई थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा? तो वो हो जाएगा ए, उन्नीस सौ सत्तावन से अंठावन ईस्वी में खोज हुई थी। इसकी खोज उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर द्वारा किया गया था और यह मध्य प्रदेश में रायसेन जिले में स्थित है। भीमबेटका गुफाएं मध्य भारत का एक पुरातात्विक स्थल है जिसकी काल अवधि प्रागैतिहासिक पाषाण काल और मध्य पाषाण काल के लेकर एक ऐतिहासिक काल तक है। किसी दुकानदार ने एक वस्तु को तेरह परसेंट के लाभ पर बेचा। यदि उसने इसे इतना से अधिक में बेचा होता तो उसे के परसेंट का लाभ प्राप्त होता। उस वस्तु का क्रय मूल्य सात सौ बीस है तो के का मान कितना होगा? तो प्रश्न में कह रहा है सात सौ बीस गुना के माइनस तेरह बटा सौ बराबर कितना हो जाएगा? छियासी दशमलव चार जीरो। ये प्रश्न में कह रहा है के माइनस तेरह बराबर छियासी चालीस बटा सात सौ छियासी चालीस बटा सात सौ बीस बराबर क्या हो जाएगा? बारह। तो के बराबर हो जाएगा बारह प्लस तेरह बराबर पच्चीस। आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी आ जाएगा। एक निश्चित वार्षिक साधारण ब्याज की दर से दस हज़ार दो सौ चालीस की राशि तीन वर्षों में चौदह हज़ार आठ सौ अड़तालीस हो जाती है। यदि ब्याज को हर पाँच महीने में चक्रवृद्धि किया जाए तो वह राशि समान दर पर एक पूर्णांक एक बटा चार वर्ष में एक्स हो जाती है, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा? यहाँ पर क्या है, मूलधन बराबर जो दिया हुआ है दस हज़ार दो सौ चालीस दिया हुआ है। मिश्रधन ए जो दिया हुआ है ये पी दिया हुआ था, तो कितना दिया हुआ है चौदह हज़ार आठ सौ अड़तालीस। टी जो दिया हुआ है तीन वर्ष दिया हुआ है, तो साधारण ब्याज एस आई बराबर कितना हो जाएगा चौदह हज़ार आठ सौ अड़तालीस माइनस दस हज़ार दो सौ चालीस आ जाएगा चार हज़ार छः सौ आठ। आर बराबर जो हो जाएगा चार हज़ार छः सौ आठ गुना सौ बटा दस हज़ार दो सौ चालीस गुना तीन बराबर पंद्रह परसेंट आ जाएगा। आर कितना, अब ब्याज जो है पाँच माही संयोजित होती है, तो हमारे पास जो आर है वो कितना हो जाएगा पाँच माही, तो पंद्रह गुना पाँच बटा बारह यानी पच्चीस बटा चार परसेंट। और समय भी जो है वो पाँच माही है, तो पाँच बटा चार पाँच बटा चार गुना बारह बटा पाँच यानी तीन वर्ष हो जाएगा। तो यहाँ से ए बराबर निकल जाएगा P into one plus R बटा सौ के पावर एन से मान रख दीजिए, ए को एक्स मान लीजिए, पी है दस हज़ार दो सौ चालीस इंटू वन प्लस पच्चीस बटा चार सौ बटा क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा बारह हज़ार दो सौ बेरासी दशमलव पाँच, आंसर होगा ऑप्शन बी। यदि x बराबर इतना दिया हुआ है तो x का मान क्या होगा, बोर्ड मास पे है, आप इसे हल कर देगा, आंसर जो आएगा वो a आएगा दो। x तीन अंकों की एक ऐसी संख्या है जिसे दस, बारह, इक्कीस, पैंतीस और चालीस से विभाजित करने पर समान शेषफल तीन प्राप्त होता है। X का न्यूनतम मान क्या होगा? तो सबसे पहले तो दस, बारह, इक्कीस, पैंतीस और चालीस का जो है वो एलसीएम निकाल लेना है। तो एलसीएम जो आएगा वो कितना आएगा, आठ सौ चालीस आएगा। तो x का न्यूनतम मान जो है आठ सौ चालीस तो आया और समान शेषफल तीन बच रहा है तो तीन इसमें जोड़ दीजिएगा, आठ सौ तैंतालीस आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। एक्स और वाई दो धनात्मक संख्या इस प्रकार है कि x ग्रेटर देन वाई और x तथा y के वर्गों का योगफल चौबीस और छब्बीस है, तो x का वर्गमूल सात तो y का वर्ग क्या होगा। प्रश्न में कह रहा है रूट एक्स बराबर जो है वो सात है, x बराबर जो हो जाएगा कितना, उनचास हो जाएगा। और x square plus y square बराबर चौबीस सौ छब्बीस है, तो उनचास के स्क्वायर प्लस बाई स्क्वायर बराबर चौबीस सौ छब्बीस, तो बाई स्क्वायर बराबर निकल जाएगा चौबीस सौ छब्बीस माइनस चौबीस सौ एक यानी पच्चीस। आंसर होगा ऑप्शन डी। चंद्रमा पर आवाज़ क्यों नहीं सुनाई जा सकती है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चंद्रमा पर कोई वायुमंडल नहीं है और ध्वनि बिना माध्यम के यात्रा नहीं कर सकता है। जब माध्यम ही नहीं है तो यात्रा नहीं कर सकता। ध्वनि का संचरण किसी पदार्थ के कणों के दोलन के द्वारा होता है। ध्वनि ठोस द्रव गैस में प्लाज्मा माध्यम में अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में काम करता है। किस तरह के? अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में। क्या सतहों पर पॉलिश करने या स्नेह की बहुत सी मात्रा का उपयोग करके घर्षण को पूरी तरह से समाप्त किया जा सकता है? आंसर हो जाएगा ए, घर्षण को पूरी तरह समाप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि कुछ अनियमितताएं जो है वो बनी रहेगी। क्या होता है जब एक परखनली में एक अम्लीय विलयन और एक क्षारीय विलयन को मिलाया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, विलयन का तापमान बढ़ जाता है और लवण का निर्माण होता है। क्या होता है? लवण का निर्माण होता है। जैसे N A O H plus S C L ये हो जाता है N A C L plus H two O हो जाता है। किसी बाष्पशील घटक को उसके गैर बाष्पशील विलेय में से पृथक्कृत करने के लिए निम्नलिखित में किस विधि का उपयोग किया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बाष्पीकरण विधि का उपयोग किया जाता है। द्रव से बाष्प में परिणत होने की क्रिया बाष्पीकरण कहलाती है।
अगला है, बालों का रंग निम्न में से किसके कारण होता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मेलेनिन के कारण होता है। त्वचा के रंग का निर्धारण मेलानिन द्वारा होता है। मेलानिन सूर्य की पराबैंगनी किरणों से त्वचा की रक्षा करता है। निम्नलिखित में कौन सा एक पेड़ नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा A, money plant. Money plant एक पेड़ नहीं है। पेड़ वे होते हैं जिनमें मजबूत तना स्तंभ के रूप में खड़े होते हैं। बरगद, नीम, पीपल, आम आदि जो है वो तना वाला पेड़ है। मनी प्लांट एक झाड़ीय पौधा है। एक बड़े हॉल की दीवारों से ध्वनि बार बार परावर्तन को क्या कहा जाता है जिसके परिणाम स्वरूप ध्वनि की अनुभूति बनी रहती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रतिध्वनि। तारन या पिच के कारण ध्वनि मोटा या तीक्ष्ण सुनाई देता है। पिच ध्वनि तरंग की आवृत्ति पर निर्भर करता है। सैक्रिन और प्रिंटिंग स्याही के निर्माण में किसका उपयोग किया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन ए, टॉल्यून का। सैक्रिन और प्रिंटिंग स्याही के निर्माण में टॉल्यून का उपयोग किया जाता है। टॉल्यून कार्बन नैनो मटेरियल्स के लिए एक विलायक के रूप में उपयोग किया जाता है। अगला है, यदि डिस्काउंट शब्द के सभी अक्षर को बाएं से दाएं अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो कितने अक्षर की स्थिति अपरिवर्तित रहेगी? यहाँ अगर डिस्काउंट लिखा हुआ है उसको लिखेंगे तो C D I N O S T U होगा। यहाँ पर ओ का जो है वो स्थान अपरिवर्तित है, आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि कथन और तर्क का दो वर्ष से कम आयु के बच्चों को डे केयर में रखने से बचना चाहिए क्योंकि इसमें नुकसान ही होता है। ये करा है नुकसान का। यहाँ पर है तर्क में कुछ माता पिता पूर्णकालिक नौकरी करते हैं, उनके घर पर उनके बच्चों को देखभाल करने के लिए कोई नहीं होता, इसलिए बच्चों को डे केयर में रखने से बच्चों की आवश्यक देखभाल मिल सकता है। ये गलत है। डे केयर में बच्चे अन्य बच्चों के आसपास रहने से लाभान्वित होते हैं, उनमें कुछ छः सामाजिक कौशल विकसित होते हैं, ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा दोनों कथन समर्थन नहीं करता है। कथन एवं निष्कर्ष का है, राजनेता केवल सुंदर लड़कियों से शादी करते हैं, एक सुंदर है। निष्कर्ष, एक राजनेता से शादी करे, एक राजनेता से शादी नहीं करेगी। इसका जो सही आंसर हो जाएगा सी, या तो एक या दो अनुसरण करता है। सतहत्तर नंबर की बात करें तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। अठहत्तर की बात करें कि इनमें से दिया गया एक है तालिका, उसमें से कौन सा शर्त जो है वो लागू करेगा, उसी के अनुसार हमें इस कूट का उपयोग करना है। तो इसमें जो देखते हैं तो ये कौन सा है जो शर्त सेकेंड जो है वो लागू हो रहा है, और सेकेंड के अनुसार अगर हम इसे अरेंज करेंगे तो सात के सी एट द होगा, क्यू होगा, ए होगा, डी होगा और सी होगा। तो आंसर हमारे पास कौन सा आ जा रहा है, वो बी हो रहा है। भारत के संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए संविधान सभा ने खाली स्थान को मसौदा समिति का गठन किया था। आंसर हो जाएगा बी, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को मसौदा समिति का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया था।
और प्रारूप समिति के कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? सात थी। अखिल भारतीय मुस्लिम लीग ने लाहौर प्रस्ताव को वर्ष खाली स्थान में अंगीकृत किया था और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1940 में अंगीकृत किया था। कांग्रेस के राज्यों के मंत्रिमंडलों को सामूहिक रूप से त्याग पत्र देने पर मुस्लिम लीग जो है वो 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुक्ति दिवस के रूप में मनाया और उन्नीस सौ चालीस के लाहौर अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने दो राष्ट्रों को प्रस्ताव पारित किया। अगला है, यदि three sine square theta plus four cos theta minus चार बराबर जीरो, जीरो डिग्री से नब्बे डिग्री है तो cosec square theta plus cot square theta का मान क्या हो जाएगा? तो आइए इसे सोल्व करते हैं। Three sine square theta plus four cos theta बराबर माइनस चार बराबर क्या हो जाएगा? जीरो। तीन कॉमन लेके one minus cos square theta लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा के, plus four cos theta minus four equal to zero. इसे लिख सकते हैं three cos square theta plus four cos theta, आई थ्री है आई माइनस चार है तो हो जाएगा ये माइनस एक equal to zero. Three cos square theta minus four cos theta plus क्या हो जाएगा वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। इस साइड चल गया तो हमारे पास हो गया, यहाँ पर ये माइनस में है तो ये प्लस में आ जाएगा। फिर इसे जब और आगे सोल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा three cos square theta minus three cos theta minus cos theta plus one equal to zero. फिर थ्री कॉस थीटा कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा cos theta minus one minus one into cos theta minus one equal to zero. तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बराबर वन बाई थ्री और एक कॉस थीटा बराबर हो जाएगा वन। तो साइन थीटा निकल जाएगा, साइन थीटा बराबर under root one minus cos square theta. तो ये हो जाएगा under root one minus one by नौ बराबर हो जाएगा रूट आठ बटा तीन हो जाएगा। तो एक और मान हो जाएगा cosec square theta plus cot square theta बराबर कितना हो जाएगा तो नौ बटा आठ प्लस एक बटा आठ बराबर दस बटा आठ यानी पाँच बटा चार। आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। थोड़ा कैलकुलेशन है लेकिन सिंपल है। किसी वस्तु को 832 में बेचने पर अर्जित लाभ उस वस्तु को 448 में बेचने पर हुई हानि के बराबर है। 10% का लाभ कमाने के लिए उस वस्तु को विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए? तो माना कि क्रय मूल्य जो है वो एक्स है, तो 832 माइनस एक्स बराबर एक्स माइनस चार सौ अड़तालीस, टू एक्स बराबर जो हो जाएगा बारह सौ अस्सी हो जाएगा। ये प्रश्न से कह रहा है, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः सौ चालीस, तो विक्रय मूल्य बराबर हो जाएगा छः सौ चालीस गुना एक सौ दस बटा सौ बराबर सात सौ चार। आंसर हो जाएगा ए। सात सेंटीमीटर कोर वाले किसी ठोस घन से एक ठोस गोला काटा जाता है, शेष ठोस का आयतन इतना सेंटीमीटर पाया गया, गोले का व्यास क्या होगा? तो गोले का आयतन बराबर जो होगा, गोले का आयतन बराबर होगा घन का आयतन माइनस जो शेष ठोस है, ठोस का आयतन, यानी चार बटा तीन पाई आर क्यूब बराबर होगा सात गुना सात गुना सात माइनस चार सौ नब्बे बटा तीन हो जाएगा। जब इसे सोल्व कीजिएगा तो चार बटा थ्री गुना बाईस बटा सात गुना आर क्यूब बराबर दस सौ उनतीस माइनस चार सौ नब्बे बटा तीन, आर क्यूब बराबर हो जाएगा पाँच सौ उनचालीस बटा तीन गुना तीन गुना सात बटा चार गुना बाईस। तो आर बराबर होता है अंडर रूट तीन सौ तैंतालीस बटा आठ के आर जो है अति अंडर रूट कितना में क्यू अंडर रूट है, तो आर बराबर निकल गया सात बटा दो। तो व्यास बराबर जो हमारे पास हो जाएगा वो कितना हो जाएगा सात बटा दो गुना दो बराबर सात। आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि गोले का व्यास पूछ रहा है। केले के मूल्य में बीस परसेंट की कमी होने पर ग्राहक अस्सी में छः केले अधिक खरीद सकता है। केले के प्रति दर्जन मूल्य में हुई कमी ज्ञात करें। तो माना कि केले का मूल्य दर जो है एक रुपये प्रति क्या है केला है, एक रुपये प्रति केला है। तो खरीदी गई मात्रा अस्सी बटा एक्स है। नया दर बराबर होगा एक्स माइनस एक्स का बीस परसेंट यानी चार एक्स बटा पाँच। अब प्रश्नानुसार कह रहा है अस्सी गुना पाँच बटा चार एक्स माइनस अस्सी बटा एक्स बराबर कितना केला, छः केले के बराबर। यहाँ से एक्स के मान निकालिएगा तो दस बटा तीन पर के जी आ जाएगा। क्या हो जाएगा, दस बटा तीन पर के जी आ जाएगा। अब नया दर बराबर जो हो जाएगा, नया दर बराबर हो जाएगा चार गुना दस बटा तीन बटा पाँच यानी चालीस गुना तीन गुना पाँच यानी आठ बटा तीन प्रति के जी आ जाएगा। तो प्रति दर्जन जो हो जाएगा आठ बटा तीन गुना बारह, ये चार बार में आठ सौ बत्तीस। आंसर होगा ऑप्शन बी। प्रथम छह आवाज संख्याओं का औसत क्या हो जाएगा? प्रथम छह आवाज है दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह भागा छः कर देंगे, छः पूर्णांक पाँच बटा छः आ जाएगा। आंसर होगा ऑप्शन सी। धातुओं का वह गुण क्या कहलाता है जिसके द्वारा इन्हें पीट कर पतली सीट के रूप में दिया जा सकता है, उनकी यह विशेषता क्या कहलाती है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, आघात वर्धनीयता कहलाती है। सर्वाधिक आघात वर्धनीय धातु जो है वो क्या है? तो वो है सोना, एयू। सभी समानांतर किरणें खुरदरी या असमतल सतह से टकराकर परावर्तित होने पर समानांतर नहीं रहती, यह परावर्तन क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर होगा बी, विसरती विसरित परावर्तन कहलाता है। सभी समानांतर किरणें खुरदरी या असमतल सतह से टकराकर परावर्तित होने पर समानांतर नहीं रहती, यह परावर्तन जो है विसरित परावर्तन कहलाता है। संक्रमित कोशिकाओं से अन्य गैर संक्रमित कोशिकाओं की रक्षा के लिए संक्रमित कोशिकाएं कौन सा प्रोटीन स्रावित करती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंटरफेरॉन। इंटरफेरॉन।
दिए गए किन्हीं दो माध्यमों में एक माध्यम का आपतित कोण दूसरे माध्यम के अपवर्तित कोण के 90 डिग्री होने पर वह क्या कहलाएगा? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, कांतिक कोण कहलाएगा। 90 डिग्री होने पर वह कांतिक कोण कहलाएगा। कांतिक कोण का मान लाल रंग के लिए सबसे अधिक तथा बैंगनी रंग के लिए जो होता है वो सबसे कम होता है। अगला प्रश्न है कि अनियमित प्रतिरोध को मापने के लिए निम्न से किस परिपथ का उपयोग किया जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, व्हीटस्टोन ब्रिज का। किस समूह के सदस्यों का आमतौर पर स्पंज कहा जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पोरीफेरा। पोरीफेरा समूह के सदस्यों को आमतौर पर स्पंज कहा जाता है। कार्बनिक यौगिकों में बॉन्ड की लंबाई और बॉन्ड की ताप धारिता को निम्न में से क्या प्रभावित करता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संकरण। क्या है? संकरण। बाष्प का तरल जल में परिवर्तन कौन सी भौतिक क्रिया कहलाती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संघनन। बाष्प का तरल जल में परिवर्तन संघनन की भौतिक क्रिया कहलाती है। किसी द्रव के सतह के कणों को गैस में बदलने की क्रिया को बाष्पन कहलाती है। सुबह एक्स और वाई पार्क में एक दूसरे की ओर चल रहे हैं। जब वे मिलते हैं तो वाई की छाया एक्स पर पड़ती है। एक्स का मुंह किस दिशा में था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूरब की दिशा में था। अगर कहा जाए तो ये है हमारे पास जो है ये एक्स होगा और ये वाई होगा। एक्स इधर जा रहा है और वाई इधर है। कह रहा है कि जब मिलते हैं तो वाई की छाया वाई और यहाँ पर जो है वो सूरज है, तो इसका छाया एक्स पे पड़ा तो आंसर हो जाएगा सी। उस आकृति का चयन करें जो अन्य आकृतियों से भिन्न है। इसका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अगला देखते हैं कि दिए गए कथनों एवं निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। कथन है कुछ जंजीरें चाकू है। यहाँ पर जो है कुछ एक जंजीर है जो कह रहा है कुछ जंजीरें जो है एक चाकू है, ये चाकू है। सभी चाकू बिल्लियाँ हैं। सभी चाकू जो हो जाएगा वो क्या है तो वो बिल्लियाँ हैं, बिल्लियाँ हैं। और सभी बिल्लियाँ जो है वो क्या है तो वो चूहे हैं। क्या हो जाएगा? चूहे हैं। आइए देखते हैं निष्कर्ष में। कुछ चूहे जंजीरें हैं, कुछ चूहे जो है वो जंजीरें हैं, बिल्कुल सही। सभी चूहे चाकू हैं, ये गलत है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल निष्कर्ष एक पालन करता है। उस संख्या का चयन कीजिए जो निम्नलिखित श्रेणी में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आता है। बाईस से चौबीस किया प्लस दो सौ छब्बीस अट्ठाईस, उसके बाद क्या हो जाएगा? तीस हो जाएगा। आंसर जो हमारा यहीं से निकल के आ रहा है ए। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि नीचे दी गई अक्षर का प्रत्येक श्रृंखला के आधार पर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए। उपरोक्त श्रृंखला में दाएं सिरे से तीसरे तत्व और बाएं सिरे से छठे तत्वों के बीच कितने अक्षर हैं? इसका जो आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? डी, पाँच तत्व है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या घनत्व कितना था? आंसर हो जाएगा ए, तीन सौ बिरासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था।
एजार कप इनमें से किस खेल से संबंधित है? एजार कप, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पोलो से संबंधित है। पोलो खेल परिसर को फील्ड कहते हैं। हरिलंग हरिलिंगम खेल मैदान पोलो खेल से संबंधित है जो इंग्लैंड में अवस्थित है। पोलो खेल में खिलाड़ियों की संख्या जो होती है वो कितनी है होती है तो चार होती है। यह था आरआरबी टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।